नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों चाहे कोई कितना भी लालस क्यों न दे चाहे कोई आपकी शामने कितना भी जिद क्यों न करे प्रंच दोसों आई शाम से आपको ये बातों को भूल कर भी नदरंदाज नहीं करना है और नहीं दोसों ये अपन जुनकाल में बिल्कुल ही धाल लेनी है दोसों सबी से आप के जुनकाल में जो बड़े महत्पुर्ण बतलाव होने वाले हैं दोसों सुनकर आप शिविके खोष उठ venture के गश्णकर देगर दोसों आप शिवि 04 को बता दी कि आज की है वीडियो आप शिविक नहीं करेंगे और जो भी दुश्मन आपके पीछे लगे हैं जो भी द्यत्ती लोग आपके पीछे लगे हैं आपके कारियों में बधाएं आपके कारियों में जो अगे बढ़ने नहीं देना जाते हैं जो आपको हमेशा आपके रास्तों में मुशिवत खड़े करने की प्रया पर कि Celebration, यह वा का लाइक है। अगर आप अपनी जुनकाल में अपना लेंगे। जिने अगर आप ध्यान से सुन लेंगे, तो दोस्तों यकीन मानिए आप शुभी जुनकाल में आपकी एक डुन जाएगी। जिने आप दोस्तों आपको अपनी कदमों में होने वाली है जी हैं दोस्टों दोस्टों एक परगाशे एक शब्दों में कहें तो दोस्टों आज का यह वीडियो आप शिबी के किश्मत के ताले की चाबी होगी जिने अगर आप प्राप्त कर लेंगे तो दोस्टों आप शिबी का जिवन धन्य हो जाएगा और दोशन इन्हें प्राप्त करने के लिए आपको आज की इस वीडियो को बिलकुल ही मिश नहीं करना है और दोशन सुरूश लेकर अंद तक बिलकुल ही ध्यांश देखना है क्यों दोशन आप शिवी को बता दें कि हमने बहुत शारी वीडियो में यह बात कही है कि आप वीडियो को अंत तक देखिएगा जिया दोस्तों कुछ लोग वीडियो को आदे जुरुद देखके छोड़ देते ही और बाद में फिर कमेंट करते हैं कि गुरुजी यह बात हमें शमज में नहाई तो दोस्तों आप को बता दे ऐन की हर बातों का शमाधान इसमेह घर वालो को जवाब आपको इस वीडियो में मुलेगा प्रंतो आपको करना क्या है अपने जुनकाल के महत्पुल्शम में से थोड़ा शे मय निकाल कर इस वीडियो को देना है और इन्हें ध्यांशी से देखना है इन्हें अच्छी तरीके से शमझना है जियां दोस्तों तभी आप शारी शमशाओं का शमधान पराथ कर पाएंगे जियां दोस्तों शुप देखनेश यही नहीं होगा दोस्तों आपको हर बातों को शमझना होगा कि गरहों की सत रृष्ण मन लोग आपको प्रिशान करते हैं आपके ऊपर हिर्शिक्रीराय करते हैं जिनसे आपको बहुत ज्यादा latitude का सामना करता है जिन से आपकेही कारी बनते बनते बिगड़ जाते हैं दोसों एक प्रिकार्शे कहें आपकी जिवन शारी शमिश्याव का शमधन आजके इस एक वीडियो में लेकर आये हैं, दोस्थों शारी बातें आपको बहुती विश्तार टोरिकेशे हम बाताने वाले हैं, तो दोस्थों वीडियो को अंतर तक देखना अब आपका अन्दाईद होगा, तो अधो धोस्थों वीडियो को प बगवान शनिदेव के शच्चे पिर भकते हैं दोस्टों वीडियो को एक प्यारा श्लाइक जरूरी किजेगा और दोस्टों कमेंट बॉक्ष में सच्चे मन शच्चे हिड़ भावशी जय माता दी जय शनिदेव जरूर लिखेगा दोस्टों आपके दिल से की गई एक पुकार दोस्टों देवकुंड में बेठे शवी शवर के पास चली जाएंगे तो दोस्टों सच्चे हिड़ भावशी जरूर लिखेगा और चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल ही किजेगा कि दोस्तों इस चैनल ने बहुत शारे लोग जुड़े हैं जिने हमारी उपर बहुत ज़्यादा बिश्वास है जिने इश्वर के उपर बिश्वास है तो दोसों और आपको भी इश्वर के उपर विश्वार से तो दोसों जरूर ही चैनल को सब्सक्राइब केज़ेगा तो ऐधोसों बात करते हैं आपके जिवनकाल के शब शे महतन विशे की बारे में जी है दोस्तों और पिछले कईश में से आपको बहुत जादा मुश्यूवितों का शामना करना पड़ा है। दोस्तों बहुत शारी बाते हैं आपके जुनकाल में जुड़े। जी है अगर हम कहने लग जाएं तो दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। लेकिन दोस्तों सिधा और शर्ल शब्दों में कहें तो दोस्तों पिछले कईश में से आप थोड़ा सा परिशान चल रहे हैं। कुछ लोग तो बहुती ज़्यादा परिशान चल रहे हैं। कर पाते हैं। आप चाहते हैं कि हम हमेशा इश्वर के चरणों में रहें। हम हमेशा इश्वर को खुश रखें। लेकिन दोस्तों जाने अंजाने में किसी के लालच में किसी के जिद में आप शीकारी कर देते हैं। जो कि दोसों आपको उनका खामयाजा बहुती बुरा भूत ना पड़ता है और दोसों आप पिछले कईशी में से यहाँ देख भी रहे हैं तो दोसों अब आपको अपने जूनकाल में आज शाम से ही ये नियम क्यों पालन करने हैं और आज शाम से ही आपके जूनकाल में कौन दोसों आप शिबी को बताया दे कि आज शाम से आप शिबी के कुंडली में तीन बड़े योग बने जा रहे हैं yaptream दोस्तों आब शिव Unknown काल की कर्मों का उद्धे होने का शब्शे महतpun मोका है आप दोस्तों और आप कहते है कि काम दो शब्ध को करता है लेकिन दोस्तों सही का शही शमी पर जो भी काम को करता है उनी का काम शपल होता है इशी परकार दोस्तों आज शाम से जो तीन गरहों का शुब्योग बना है दोस्तों इनमेंगर आप इन बातों का ध्यान रख लेंगे तो दोस्तों आप शुब्योग आप शुब्योग आप के कुंडली में दस्तक देने वाले हैं जिन के कारण दोसों शीदे शीदे माता लक्षमी का शीरबाद आप शीवी को प्राप्त होगा और माता लक्षमी का शाया तो आपके जुनकाल में पिछले कई शमी से चल रहे हैं लेकिन दोस्तों आपके ही गलत आचरन के वजशे आप को इनका शक्ति का हैशास नहीं हो पा रहा है जी हाue Deosadelaw केशि आपको इनका इह हशास होगा आखिर कंशी गलतियां कर रहे हैं और आखिर अभापको क्वा आपको झुख प्रक्ति का अभाश हो जाए और जो उनकाल में जो भी परिशानियों हैं जो भी शंकट हैं चाहे आपके कर्मों श्याय हो चाहे दुश्मन खड़े करे हो दोस्वों शबी के शबी दूर हो जाएंगे जिहां दोस्वों शब से पहले दोस्वों आप शुब को पता दें कि शावित होता है कि मादा लक्षमी आपके कुंडले में आपके जोनकाल में प्रेशन नहицंद कर्म आपके अच्छे चल रहे हैं दोस्वों पिछले कईश्में से आपके बुरे भी कर्म हुए हैं जिनसे में आपको बूरा फ़ल भी मिला है लेकिन दोस्वों कोई शमेश्य आप बहुत ज़्यादा दुखी हैं और बहुत ज़्यादा शोच रहे हैं कि आखिर हमारे जुनकाल में इशा क्यों हो रहा है हम कौन शी गलतियां कर रहे हैं और दोसों इन्हें याद करके आप बहुत शारे अच्छे कारी भी कर रहे हैं जिनका फल आपको अब अच्छा मिलने वाला है और दोस्तों ये बात आपके गरहों में अच्छी गरहों की स्थिति बरदर्शा रही है जिहां दोस्तों आप शुब को बता दी कि बगवान शुन्दे भी आप शुब के जुनकाल में अब बहुत बड़ा वदलाव करने वाले हैं शनी की तती आपके जो राशी है उनसे लाग भाव में अब आने वाली है जिनसे दोस्तों सनी के परकुब आप शुब के जुनकाल में शुमापत होने वाले हैं शुब फल आपको मिलने वाला है तो दोस्तों ये बातों का विश्यस ध्यान रखना है जिहां दोस्तों आ आप शिवी की जुनकाल में जो भी परिशानिया है जो भी अर्चने हैं जो भी आर्थिक तंगया है दोसों वे शबी दूर होना निस्चित है जिहां दोसों दोसों आप शिवी को बता दें कि अब आपको अपने जुनकाल में करमों का जो प्लड़ रहा है उन्हें भारी ही र दிवेता है जानुक्षी आपके शोच में नकारत्मकिर शक्ती उत्रपन में हो जाई। दोस्नों कहने का तात पर है आपके जुनकाल में जो भी एशक रिकलाब हो रहे हैं। जिनिमें आपको लगधा है कि यहां कारे धर्म से जुड़ा नहीं है। इनमें हमारे कर्म खराब हो शकते हैं इनसे हमारा फ्यूचर आने वाला शमे बहुत तीर दुछ परभाव को लेकर आशकता है तो दोस्वों एशे में आप उन शभी कारियों को आशे ही अपने जुनकाल में त्याग करने का प्रण ले ले दोस्वों यही आपकी जुनकाल के शबशी बड़ा मंत्र होगा जिहां दोस्वों कोई भी चीज अगर आपकी जुनकाल में आपको जहर के शमा लग रहा है और उस जहर को आप जानकर अपने अंदर रख रहे हैं तो दोस्वों यह आपकी जुनकाल की बड़ी गलती है तो दोस्वों अपने जुनकाल में आप शिवी को बता दे कि अब गरहों की जो शुब इस्तिती बनने वाली है इनमें दोस्तों आपको कुछ बातों का ध्यान तो रखना ही होगा दोस्तों आप शिवी को बता दे कि आपके शुकर गरहयश में मजबूत होने वाले हैं जिनसे दोस्तों आप शिवी की कुंडली म आज शाम से धन बैभाव एशो और आम मिलने वाला है जिया दोस्तों शुंदरता आपकी बढ़ने वाली है दोस्तों शमाज में आपका अकर्षन बढ़ेगा दोस्तों कहने का अतात परिया है कि अब आपके धन से जुड़े जो भी शमशा है वे शबी शमाप्त होने वाली है माधा लक्षमी के शिर्वाशी आपके रुके हुए काम अब बनने वाले हैं जिस जेतर में आपने पेशे इन्वेश्ट के थे दोस्तों उनमें आपको लाब के मोके खुलने वाले हैं यूँ कहें तो जो भी पेशा आपने इन्वेश्ट के हैं उनमें आपको दुगना लाब मिलने वाले हैं दोस्तों अब आपकी जिन्दगी थोड़ा उंचे की तरफ जाने वाला है यानि कि दोस्तों एशोराम की जिन्दगी अब आप जीने वाले हैं दोस्तों अब आपके चेहरे में एक अलगी शुंदरता होगी आपके आँखों में एक अलग ही चमक होगी जो कि दोस्तों आपको आकरशन का केंदर बना देगा शमाज में आप जहां भी जाएंगे वहाँ पर शब लोग आपकी तरफ आकरशित होगा आप शिशलाही मांगेगा लेकिन दोस्तों आप शिवी को बता दे कि ये शब अगर आपके जुनकाल में हो तो दोस्तों आपको बिल्कुल ही किशी को गलत शलाह नहीं देना है अगर आपको लोग किशी कारी को लेकर पूछ रहे हैं किशी कारी को लेकर आपको शमान दे रहे हैं दोसों उनमें भी आपका यही दाय तो होता है कि आप उन्हें अच्छे शलाही दें दोसों इन शे आपकी कर्मों का जो पलड़ा है वो अभारी होगा इसलिए दोसों हमने यह बात पहली भी कहा आपको कि अब आपको बूरे कर्मों की तरफ नहीं जाना है जी हाँ दोसों शाती शात दोसों आपको बता दें कि यश में जो शनी कितिती है आपके राशिश लाभाव में होने वाला है यानि कि दोसों अब आपको अति अनुशाशित यह बनाएगा जी हाँ दोस्टों अब आप हर नियम को पालन करने की शक्ति आपके अंदर आएगी और दोस्टों शमेशे पहले आपको जिम्मेदारी तो देगा लेकिन दोस्टों अगर आप करम के साथ चलेंगे तो दोस्टों उन जिम्मेदारियों में आप शबलता भी प्राप्त करेंग कि दोस्वों पिछले कईश में से आपकी जुनकाल में बहुत शारी परिशानियां आई है दोस्वों बहुत शारी मुश्वपत आप शबे के जुनकाल में आई है लेकिन दोस्वों आपने उन में कभी भी दगमगाई नहीं है दोस्तों आपने हर परिशानियों का शामना शाहस के साथ किया है और दोस्तों यही शब चीजें हैं यही शब गुन है जो कि दोस्तों आपको शबी राश्यों से अलग बनाती है शबी राश्यों से बहतर बनाती है दोसों आपकी जुनकाल में अब शंगर्ष खत्म होने वाले हैं बहदर शंगर्ष के बाद अब आपको एशा इना मिलेगा कि दोसों समाज में आप जो है एक अलगी पहचान बना पाएंगे जिहां दोसों आप शिवी को बता दें कि अब आपके जो बुद्धी है उनमें एक अलगी शक्ती होगी सोचने की शमता आपकी बढ़ने वाली है दोसों आपको बता दें कि अचानक शे आपको एशे खुशियों की प्राप्ती हो जाएंगी जैसे दोसों मानो शमतकार शी हो गई है लेकिन दोसों ये शब आपकी अच्छे करमों का फल होगा और दोसों आपकी अच्छे गरहों की स्तिती होगी जी है दोसों इसलिए गरहों की स्तिती को बहतर बनाने के लिए आपको कुछ उपायों को भी करना चाहिए जी हैं दोसों ये उपाय आप शिभी को अपने जुनकाल में कभी भी गरहों की स्थिती खराप नहीं होने देगा और दोसों इनसे आपको गरहों का भी शुबफल हमेशा प्राप्त होते रहेगा तो दोस्वों आपको कौशे कारी करना चाहिए ताके दोस्वों गरहों की जो इस्तिती है उनमें आपको शुब फल प्राप्त हो तो दोस्वों इन बातों को अब आप बिलकोली ध्यान से शुनिएगा जिया दोस्वों जो लोग फैर घशिट कर चलते हैं उनका राहु करते हैं दोस्वों एक प्रकार्षे के है अपने जुनकाल में आप कभी भी कोई शुब कारी करने चल रहे है तो दोस्वों पैर को घशिट कर नहीं से राहों खराब हो जाता है और जो भी कारी mają के शुरूआतच करने जा रहे है दोस्वों आपको राहों को वहतर बनाने के लिए यह बातों का ध्यान अपने रिनकाल में अब रखना ही होगा जह दोसूँ दुस्तरा जो चीज है वह है दोस्तों आप कहीं भी कपड़े इदर उदर ना फेकें दोस्तों बात रूम में पानी विखरा कर नहीं रखें दोसों पानी का शीधा तात प्रें चंदरमा दोसों चंद्रमा अच्छा फल नहीं देगा अगर आप पानी का दुरियूपय करेंगे तो दोसों पानी को अपने घर में कभी भी बिखरा कर ना रखें अगर पानी गिर जाए तो दोसों उन्हें शमेट देना चाहिए उन्हें शाप कर लेना चाहिए और दोसों अपने बात है वह बंद होने लगता है दोस्वों कपड़े की जिसे रोन गई तो दोस्वों आपके जुनकाल में एशे ही दुख के दिन आने लगते हैं तो दोस्वों इन बातों का ध्यान रखिएगा दोस्वों शाथी शाथ आपको अगला बता दे कि बाहर से आकर अपने चपल जूते मोजे इधर उदर फेंकना नहीं है उन्हें शही जगह पर रखना है जिए दोस्वों इन शे आपको शत्रू बहुत ज़्यादा प्रिशान करते हैं दोस्वों आप देखी रहे होंगे कि पिछले कईश में श्याप शुबिक जुनकाल में बहुत शारिशे तांत्रिक किरिय क्याएं भी लोग करवा रहे हैं जिनसे आपके ऊपर उनका बूरा अश्यर देखने को मिल रहा है दोस्वों आप यह बातें भी देख रहे होंगे कि पिछले कईश में से शत्रू आपको बहुत ज़्यादा प्रिशान कर रहा है कारियों में आपको शफल होने देना नहीं चाते हैं तो दोस्वों इन बातों का ध्यान रखिएगा दोस्वों अगला जो है राहू और शनी ठीक अगर फल नहीं देता है जब आपके बिस्तर फैला हुआ रहेगा बिस्तर पर जो भी कपड़ी है वो इधर के उधर रहेंगे चादर कहीं होंगी तक्या कहीं होगा दो दोस्वों राहू और शनी ठीक फल नहीं देती हैं तो दोस्वों इनका ध्यान रखना है गरहों की तती को आपको अब शंभाल कर चलना है दोस्वों अगला है चीक कर बोलने से शनी आपका खराब हो जाता है यानि कि दोस्वों क्रोध में भी आपका मंगल खराब होता है और चीक कर बुलने से शनी भी खराब होते हैं। दोस्टों आप इन बातों का ज़रूर ही ध्यान लगें, हर बातों को नरम लेहजे से बात करें। खास कर दोस्टों जब आप कोई नया काम की बात कर रहे हैं, या फिर नय किसी शुरूआत की बात कर रहे हैं, तो दोसों उन बातों में आपको नहीं चिकना है नहीं चिलाना है दोसों शाथे शाथ बुजरों के आशिरवाद से घर में शुक्षमर्दी बढ़ती है शाथे शाथ दोसों आपको बता दें कि आपको अब गुरु गरा को अच्छा बना कर रखना है तो दोसों हमेशे अपने घर के बुजरूं का आपको शमान करना है, घर में जो भी बड़े लोग है उनका आपको आदर शमान करना है, उनका अशिरबात लेना है, दोसों इनसे आपके गुरू तो अच्छा होगा ही, शाथी आपके घर में शुक्षमर्दी बढ़ेगी, कारि प्रशन्ने करना है तो दोस्तों अप्षद बोलने शी आपको बचना होगा गालियां देने शी आपको बचना होगा इनसे दोस्तों ये दोनों ही गरह एक शाथ खराब हो जाते हैं यदि आप किशी को गाली के देते हैं या फिर गाली के शोकिन है तो दोस्तों बुढ़ापे होगा और आपको हर कारियों में शुबलता मिलेगी हर छेतर में आपका नाम होगा हर छेतर में आपके शम्मन बढ़ेंगे दोस्तों बहुत शारे चीज आपके कुछ उपाय को करने से बिन जाएंगे घरों के जित्ति तो आपको शाती शात बहुत ही उत्तम रहेगा घरों का तो दोसों इन बातों का ध्यान अब आपको अपने जुनकाल में आज शाम से ही रखना है, दोसों अगर आप इन बातों का ध्यान रख लेते हैं, तो दोसों यकीन माने ही आपके जुनकाल में जो भी परिशानिया चल रही है, जो भी आपके समयश्याय चल रही है, दोसों वे बता दी कि अपने जुनकाल में आपको अब भगवान से दूर नहीं होना है दोसों हमेशा आपको भगवान के शम प्रहनय है पुजापाट करना है दोसों भक्ती में जिंदगी में आपके अंदर आने वाले बहुत शारी नकार्तमक ख्याल दूर हो जाते हैं जिन से आप गलत कार करने की कभी सोचते तक नहीं है तो दोसों अपनी जुनकाल में अब आपको भक्ती भाव में जुड़ कर ही रहना है जिन दोसों पुजापाट से पहले आपको कुछ बातों का शंकल्प लेना है जिन दोसों संकल्प लेने की बिदी हम आप शिबी को बता दी कि हमारे हि पूजार किशिभी कार की शिद्धी के लिए की गई कोई भी पूजा या पिर नुष्ठान से शुरू करने से पहले अनुष्ठान के शुरू करने से पहले ही शंकल्प लिया जाता है। बुद्धी से यथा शमय यथा शक्ति जो भी पूजा कर रहे हैं वह नाम बोलें पूजा पाठ कर रहा हूँ है परमपिता परमेश्वर इसमें कोई गलती हो तो शमा करें और मुझ पर और मेरे परिवार पर अपनी किरपार्दिष्टी बनाई रखें। दोस्तों यहां शेंकल अगर आप पूजा पाठ करने से पहले लेंगे तो दोस्तों आपके शारी कश्ट शारी पिडाएं शमापत हो जाएंगी तो दोस्तों बिल्कुल ही आप इन बातों का ध्यान रखेगा। दोस्तों उमीद करते हैं कि आज का यहां श्रम्पून वीडियो आप शबी के जिवन काल के लिए बहुत ज़्याद महत्पून राह होगा। दोस्तों गर आपको आज का यह वीडियो पशन आया तो दोस्तों वीडियो को जरूर ही लाइक कीजीगा। इन से हमारा मनोबल बढ़ता है शाती चनल को जरूर सब्सक्राइब कीजीगा। और इस यही मत्पून जरकारियों के लिए धन्यवाद आपका आने वाला श्मे शुबहो मंगल मैं हो।